Good morning students, Vibhin online classes में आपका स्वागत है। आज हम class 8 के संस्कृत पढ़ाने जा रही हूँ, chapter 2. इसमें Aadarsh mitrata, कृष्ण और सुदामा के मित्रता के बारे में बताएंगे। सुदामा श्री कृष्णश्च परम प्रिय परम मित्रे आस्ताम। सुदामा और श्री कृष्ण जो है परम प्रिय मित्र थे। श्री कृष्ण तु द्वारिका नृपः आसीत्। श्री कृष्ण तो द्वारिका के राजा थे, किंतु सुदामा अतीव निर्धन धार्मिक धार्मिक चासीत। लेकिन सुदामा जी बहुत गरीब थे, लेकिन क्या थे? धार्मिक थे। तस्य पत्नी संतत्यः च सहैव क्षुधा पीड़िता अतीव कष्टम च भवन। उनकी पत्नी और बच्चे बहुत दुखी रहते थे और भूखे प्यासे बहुत पीड़ित रहते थे, दुखित रहते थे भूख प्यास से। सुदामा श्री कृष्णस्य परम भक्ता आसीत्। सुदामा श्री कृष्णस्य सुदामा श्री कृष्णस्य परम भक्ता आसीत्। सुदामा श्री कृष्ण के परम भक्ति को देख करके सुन करके तस्य पत्नी अवदत, उनकी पत्नी बोली, तब मित्रम श्री कृष्ण तु द्वारिकाधीशम अस्ति। अब उनकी पत्नी जब अपना मित्र को बड़ाई कर रहे थे, अपनी कहानी सुना रहे थे, तब उनकी पत्नी बोली कि आप एक बार द्वारिका जरूर जाइए, क्योंकि जब कृष्ण जी इतना सभी के मन कष्ट को दूर करते हैं तो आपका तो दोस्त ही हैं। यदि त्वं तस्य समीपं गमिष्यति तर्हि सः अस्माकं किंचित् सहायताम् अवश्यं करिष्यति। तुम उनके पास जाओगे तो हम लोग के ऐसी स्थिति को देख करके वे मेरे ज़रूर सहायता करेंगे, वे हमारे सहायता कुछ न कुछ जरूर करेंगे। एवं कथित्वा सा स्वपत्नीं श्रीकृष्णस्य समीपं गन्तुं प्रा प्रार्थितवती। ऐसा उन्होंने उसकी पत, उनकी पत्नी ने बार बार प्रार्थना करके और सुदामा से कह, कहती है कि आप जरूर एक बार द्वारिका जाएं। एवं स्वपत्न्या हठेन सुदामा द्वारिकां प्रति गन्तुं मनः अकरोत्। पत्नी की बार बार प्रार्थना सुन करके और द्वारिका जाने के लिए सुदामा जी तैयार हो गए, माने मन में ठान लिए कि अब जाना है। स सह स्वभार्या भार्यां श्रीकृष्णाय किंचित उपहारम दातुम अकथयत। अब वह जाने के समय में अपनी पत्नी से कहते हैं कि कृष्ण के लिए कुछ उपहार दो। पत, पत्युः कथनेन सा शीघ्रमेव पार्श्ववर्तिनः विप्रस्य गृहम् अगच्छत्। पति के कहने के बाद वह शीघ्रमेव माने जल्दी ही पास में ही ब्राह्मण के घर में गई। ततः चातुर्मुष्टि परिमितान तांडुलान चानयत। और उनसे वहाँ से मैंने उनसे चार मुट्ठी चावल ला करके और कपड़े में बाँध करके उन्हें दे दी। तान तंडुलान एकस्मिन् वस्त्रे बद्धत्वा सा स्वपत्ये अयच्छत। और पोटली बना करके अपने पति को अयच्छत माने दी। तान तंडुलान गृहीत्वा सुदामा श्रीकृष्णं द्रष्टुं द्वारिकां प्रति अचलत। वह पोटली को लेकर के, वह चावल के पोटली को लेकर के गृहीत्वा माने पकड़ करके लेकर के सुदामा श्री कृष्ण को देखने के उद्देश्य से द्वारिका के प्रति चल दिए। तस्य दुर्दशा दृष्ट्वा प्रथमतः तु द्वारपालैः सह बहिरेव निषिद्धः, किंतु संदेशवाहकस्य मुखात् स्वमित्रस्य अभिधानं श्रुत्वा कृष्णः धावन् एव तत्रागच्छत्। स्वमित्रं च बाहुभ्यां दृष्टम् आलिंगत आलिंगितवान्। जैसे ही वह द्वारिकापुरी पहुँचे तो उनके दरवाज़ा पर जाने के बाद जो द्वारपाल थे उनकी स्थिति को देख करके पहले तो बाहर ही रोकने के लिए बोला, कहा कि अंदर आना नहीं है, निषिद्ध माने मना है। किंतु यह संदेश जाकर के पहुँचाए कृष्ण के पास। जैसे ही कृष्ण सुदामा के नाम को सुने और अपने मुखात माने मुँह से, जैसे ही द्वारपाल के मुँह से अपने सुदामा के नाम सुने और बोले कि अच्छा वह गरीब है, ब्राह्मण है, उसी तरह समझ गए कि मेरा प्रिय मित्र ही होगा। और वहाँ से तत्रागच्छत माने कि वहाँ दौड़े हुए आए और राजमहल छोड़ करके, और स्वमित्र अपने गले भर के उन्हें गले लगाया देख करके, और दोनों हाथ से बाहु भुजा से माने दोनों हाथ से उन्हें पकड़ करके और क्या किया, मिलन किया। श्री कृष्णाय नेत्राभ्याम अश्रुणी च अपतन। और दोनों को जो मिलन इतना दिन पर हुआ तो खुशी का आँसू निकलने लगा और कृष्ण के फटेहाल, कृष्ण जी सुदामा जी की गरीबी देख करके और रोने लगे और अपने आंसुओं से उनके चरण को क्या किए? प्रणाम किए। श्री कृष्ण स्वमेव स्वहस्ताभ्याम स्वमित्रस्य पादौ प्रक्षालयत, और ले गए प्यार से और अपने राजमहल में ले जा करके अपने बिस्तर पर बैठाया और दोनों हाथों से उनके पैर को प्रक्षालित माने धोया। स्नानम भोजनम च कृत्वा तौ वार्ताम अकुरुताम, और स्नान ध्यान कर करके और दोनों खाना पीना खा करके वार्ता मन दोनों बातचीत करने लगे। स एव श्री कृष्ण अपश्यत् यत् सुदामा किंचित गोपनीयम गोपनीय अस्म। अब पहले के बाद जो दोस्त ज़्यादा दिन पर मिलते हैं तो पहले की बात याद आती है, तो श्री कृष्ण जैसे उनके साथ नटखट करते थे उसी तरह फिर बोले कि सुदामा मित्र कुछ छुपा के मेरे लिए लाया है। अतः स तम अपृच्छत, उसके बाद तथा माने इसके बाद वह पूछे, मित्र किमुपायनम आनीतं त्वया मह्यं दीयताम। सुदामा तु लज्जा तान तंडुलान श्रीकृष्णाय दातुम नोत्सहे स्म। अब इतना बातचीत होने के बाद श्री कृष्ण जी जो हैं ये पूछने लगे कि कुछ लाया है, तो वे बताते हैं श्री कृष्ण की मैं सुदामा जी की मैं तो कुछ लाया हूँ मित्र, लेकिन तुम्हें देने से मैं लज्जित हो रहा हूँ, शर्मिंदा हो रहा हूँ। तदा श्री कृष्ण स्वमेव तान गृहीत्वा स्नेहेन खादितुमारभत। लेकिन कृष्ण जी जो थे, जो बोले कि नहीं नहीं तुम प्यार से लाया है तो दिखाओ, और उनके पास से ज़बरदस्ती चावल का तो पोटली ले करके और खोल करके प्रेम से चावल को खाते हैं। तथा <clears throat> पेज पलटिए। ततः सुदामा स्वगृहं प्रति गन्तुं श्रीकृष्णम् अनुज्ञान अपायचत। इसके बाद में सुदामा जी अपने घर जाने के लिए कहने लगे कि अब मैं अपना घर जाऊंगा। श्री कृष्णोऽपि तस्मै किंचिदपि वस्तुं नायच्छत। श्री कृष्ण जी भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा सुसज्जित शोभित वस्त्र ले आए। परम स्वगृहं गत्वा स्वकुटीरस्य स्थाने विशालं प्रसादं दृष्ट्वा सुदामा अति विस्मित अभवत्। जब उन्होंने अपना घर लौटे तो वहाँ देखते हैं कि जहाँ पे मेरा कुटिया था वहाँ पे विशाल भवन का निर्माण हुआ है, माने विशाल भवन बना हुआ है। यह देखकर वह क्या हुए, विस्मित हो गए, आश्चर्यचकित हो गए।
अलंकार शोभनैः वस्त्रैश्च सुसज्जिता स्वपत्नी बालकांच दृष्ट्वा स अजानीयत् यत् आदर्शं मित्रं सर्वदैव मित्रस्य हिताय एव कार्यं करोति। और अपने पत्नी को और अपने बच्चे को गहने और कपड़े से सुसज्जित देख करके और बड़ी खुश हुए और बोले, मन ही मन सोचे कि वाह, यदि मित्र के सर्वदेव माने सभी मित्र में हमारे मित्र जो है यह साक्षात देवता है और हमें मित्र को भलाई के लिए यह कार्य बहुत अच्छा किए। कौन किए? कृष्ण। हिताय माने हित के लिए, भलाई के लिए कार्यम करोति। मित्र को धन धान से परिपूर्ण कर दिए और उनका कष्ट को निवारण किए। अब आ जाइए, इसका शब्दार्थ जो है आप लोग अच्छी तरह लिख के और याद कर लीजिएगा। अब आगे देखिए अभ्यास। अभ्यास में मौखिक क्वेश्चन है, इसमें कि इस कहानी का कोई अन्य शीर्षक बताइए। तो पहले तो शीर्षक है Aadarsh mitrata, दूसरा शीर्षक डाल देना है कृष्ण सुदामा की मित्रता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, टू में है इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि हमें परिस्थिति में मित्र की मदद करनी चाहिए, सहायता करनी चाहिए। तीसरा, तीसरा मौखिक एक है कि पाठ से शब्दार्थ याद करके और किन्हीं पांच शब्दों से अपने शब्दों में संस्कृत में वाक्य बनाइए। अब वाक्य बना दीजिएगा, क्योंकि संस्कृत में वाक्य छोटा छोटा लिख लीजिएगा शब्द और उसे वाक्य बना दीजिएगा। अब रिटर्न क्वेश्चन आ जाइए। रिटर्न क्वेश्चन में है उत्तरम दातुम उचितम विकल्पम चिन्हित, उत्तर देने के लिए उचित विकल्प चुनिए। श्री कृष्ण से केन सह मैत्री आसीत्? पेज पलटिए। श्री कृष्ण से अब इसमें, इसमें है कि क्वेश्चन नंबर वन, वन के हो जाएगा, वन के का के हो जाएगा दूसरा सुदामा नामक विप्रेण, ख, ख के हो जाएगा पहला श्री कृष्ण से, ग, ग के हो जाएगा, ग के हो जाएगा दूसरा तस्य भार्या, घ के हो जाएगा पहला द्वारिकाया और अंगा के हो जाएगा दूसरा तंडुलान। Question number two, question number two में है पूर्ण वाक्य न उत्तर, पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। दूसरा के का कथायाम सुदामा श्री कृष्णश्च मित्रे आस्ताम।
ख ख में हो जाएगा पत्नी संतत्य च सहदैव क्षुधा पीड़िता अतीव कष्टम चानुभवन। ग ग में हो जाएगा सुदाम्नः भार्या पार्श्ववर्तिन पार्श्ववर्तिन विप्रस्य गृहम् आगच्छत् ततः तण्डुलान् आनयत्। घ घ के हो जाएगा स्वगृहं गत्वा सुदामा विशालम प्रसादम अपश्यत्। अब तीसरा तीसरा आ जाइए। तीसरा में है, तीसरा के आंसर होगा कि बॉक्स में से चुन करके, यानी मंजूषा कहते हैं बॉक्स को, बॉक्स में से चुन करके उचित शब्द को भरना है। अब तीसरा के पहला सुदामा, ख द्वारिकायाम, ग धार्मिक और घ द्वारपाल, अंग स्नेहेन। हो गया। अब व्याकरण बोध, व्याकरण बोध में आ जाइए। इसमें है, व्याकरण बोध में है कि संधि विच्छेद का उचित विकल्प चुनिए, कौन सा है सही। इसमें पहला क्या हो जाएगा तीसरा, सहसा प्लस एव, सहसा प्लस एव हो जाएगा सहसैव। क्वेश्चन अति पहला क्या हो जाएगा ख, ख में आ जाइए, पेज पलटिए इधर। ख के हो जाएगा ख के तीसरा, ग के दूसरा और घ के हो जाएगा दूसरा, ग के हो जाएगा पहला और घ के हो जाएगा दूसरा, अंगा के हो जाएगा तीसरा। अब question number two, question number two में आ जाइए, धातु कत्वा प्रत्यांत तुमुन प्रत्यांत। अब दूसरा के क, क बनाया हुआ है ना, दत्वा प्लस दातुम। ख में हो जाएगा श्रुत्वा श्रोतुम, ग में हो जाएगा दृष्टवा और द्रष्टुम, घ में हो जाएगा गत्वा गंतुम, अंगा में हो जाएगा गृहीत्वा ग्रह ग्रहीतुम। अब क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आ जाइए। इसमें क्वेश्चन नंबर है तीसरा, तीसरा के है, तीसरा के क, तीसरा के क में आ जाइए। तीसरा के क में पत, ख में अर्भत के हो गया। इसमें थोड़ा सा देख लीजिएगा, अर्भत के भी भव धातु है और ग में हो जाएगा भव और घ में हो जाएगा अगच्छ, अंगा में हो जाएगा क्री, क्योंकि धातु है करना और च में हो जाएगा जान। जान हो जाएगा। अब इसमें माने जा, जानना होता है। अब क्वेश्चन नंबर फोर आ जाइए। फोर में विभक्ति वचन बनाना है। विभक्ति वचन में क, विभक्ति वचन में क बनाना है तो क के हो जाएगा सप्तमी एक वचन, ख में तृतीया एक वचन, ग में षष्ठी एक वचन और घ में द्वितीय बहुवचन, अंगा में हो जाएगा चतुर्थी द्विवचन। अब एक्टिविटी जो है आप खुद बना लीजिएगा। ओके।